Hello everyone, welcome to CivilstapHimachal. तो जैसे कि आप सभी जानते हो कि एचपीएसएससी ने एग्जाम डेट्स को अनाउंस कर दिया है, तो अब नेक्स्ट टू मंथ में हमने किस तरीके से प्रेपरेशन करनी है उसके बारे में ये वीडियो रहने वाली है। तो इस वीडियो को आपने एंड तक देखना है और अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज एक बार सब्सक्राइब कर लीजिए। तो दोस्तों देखो, सबसे पहली बात कि कल ही एक नोटिफिकेशन आई थी जिसमें सारे एग्जाम्स की डेट्स के बारे में उन्होंने बताया हुआ था, जिसमें से स्पेशल अगर मैं बात करूं तो पोस्ट कोड 962 यानी कि HP Secretariat Clerk, तो उसकी जो एग्जाम की डेट है वो दे रखी है इन्होंने एटीन्थ ऑफ सितंबर 2022, ठीक है, एटीन्थ सितंबर। तो अगर मैं देखूं तो आज हमारे पास फोर्टीन्थ ऑफ जुलाई है, तो कुल मिला के दो महीने का ही समय है, क्योंकि एटीन्थ को तो आपका पेपर ही है, तो बीच में तीन दिन का गैप और आज का दिन भी ऑलमोस्ट खत्म ही है, तो ऑलमोस्ट हमारे पास टोटल टू मंथ का समय है, ठीक है। रिमेनिंग टाइम कितना है, दो महीने का। तो इस दो महीने को हम किस तरीके से इफेक्टिव यूटिलाइज करें वो इस वीडियो में मैं आपके साथ कुछ शेयर करने वाला हूं। तो वीडियो को एंड तक देखते रहना आपने। तो I hope आपको एग्जाम डेट का सबको पता ही होगा, मैंने कल भी इसके ऊपर शॉर्ट बनाया था, हमारे Telegram चैनल के ऊपर भी इसकी इंफॉर्मेशन पूरी है। टाइमिंग रहेगी 11 A M to 1 P M, ठीक है, दो घंटे का पेपर होगा। अब अगर मैं एग्जाम की बात करूं थोड़ी सी, तो दोस्तों 200 क्वेश्चंस का पेपर होता है जी, ये 200 एमसीक्यूज का पेपर होगा, 100 मार्क्स रहेंगे इसके लिए और टू आवर्स का पेपर होने वाला है, ठीक है ना। तो इसको किस तरीके से आपने करना है वो सारा आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले इसमें मैं बता दूं कि पूरी वीडियो में मैं क्या-क्या शेयर करने वाला हूं। तो दोस्तों पूरी वीडियो में एक तो टाइम टेबल आएगा कि अगले दो महीने आपने कितने कितने टाइम किस किस सब्जेक्ट को देना है वो सारा डिस्कस करेंगे। प्लस आपको मैं आपके साथ मैं strategy शेयर करूंगा कि कौन सा जो टॉपिक है या कौन सा जो कंपोनेंट है वो आपके लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है, जिसपे आपने ज्यादा फोकस करना है, ठीक है। ये चीजें आपको पता होनी चाहिए। अपार्ट फ्रॉम that, जो फ्रेशर्स हैं जिन्होंने अभी तैयारी शुरू कर रही करनी है, जो अभी शुरू करी है स्टार्टिंग में, तो उन्होंने किस तरीके से आगे चलना है। जो ऑलरेडी प्रिपेयर्ड हैं उनको अगले दो महीने में क्या-क्या चीजें करनी है, और जो बीच में है, जैसे मान लो कि तैयारी तो करी हुई है लेकिन खुद में कॉन्फिडेंस नहीं है, तो उनको आगे किस तरीके से पढ़ना है, वो सारा कुछ आज की क्लास में हम डिस्कस करेंगे, ठीक है ना, एक एक करके। तो सबसे पहले थोड़ा सा सिलेबस देख लेते हैं कि कौन से ऐसे सब्जेक्ट हैं जो हमें कवर करने हैं इस पर्टिकुलर एग्जाम के लिए। तो देखो टोटल अगर मैं बात करूं तो दस सब्जेक्ट होते हैं। मैंने कैटेगरी में इलेवन सब्जेक्ट लिखे हुए हैं यहाँ पे, जैसे पॉलिटी है, ठीक है, हमारे पास वर्ड प्रोसेसिंग है जिसको हम बेसिक कंप्यूटर कह सकते हैं। बेसिक कंप्यूटर, काफी स्टूडेंट्स का ये डाउट था कि वर्ड प्रोसेसिंग होता क्या है, तो it is nothing but a basic computer. Basic computer जो होता है, जैसे हार्डवेयर सॉफ्टवेयर हो गया, एमएस वर्ड के ऊपर ज्यादा क्वेश्चन बन सकते हैं बस। वर्ड प्रोसेसिंग मतलब एमएस वर्ड, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड, ठीक है, जिसमें एडिटिंग वगैरह के टूल्स होते हैं। उसके बाद आएगा हमारे पास ज्योग्राफी, इकोनॉमी, रीजनिंग, हिस्ट्री में एंशिएंट मेडाइवल एंड कल्चर। उसके बाद हिमाचल प्रदेश जनरल नॉलेज, जिसमें हिस्ट्री रहेगी, ज्योग्राफी रहेगी हिमाचल की, और सबसे ज्यादा वेटेज भी इसकी है, ठीक है। उसके बाद आएगा हिंदी लैंग्वेज, इंग्लिश लैंग्वेज, जनरल साइंस है जो एवरीडे साइंस होती है, जिसमें माइनर माइनर पार्ट रहेगा हमारा फिजिक्स और केमिस्ट्री का, और मेजोरिटी में रहेगा हमारी बायोलॉजी ठीक है? उसके बाद लास्ट में आएगा modern history one of the most important in the history section ठीक है? तो ऐसे 11 पार्ट्स में मैंने इसको डिवाइड कर दिया है आपके लिए। तो इसको ध्यान से समझना बेटा। ये जो 11 कंपोनेंट्स हैं, इनमें अगर आप देखोगे तो लगभग सारे कंपोनेंट आपको जीएस ओरिएंटेड लगेंगे। अगर मैं पॉलिटी की बात करूँ तो it is a part of GS अगर मैं बात करता हूँ इकोनॉमी की it is a part of GS ठीक है? हिस्ट्री एएमसी जीएस का पार्ट है, ये भी जीएस ही है। This is also part of GS this is also part of GS तो लगभग जीएस के ही ज़्यादा चल रहे हैं, ठीक है? अब इनमें एक जो कंपोनेंट है जो मैंने इसमें अभी अभी कवर नहीं किया है, वो मैं बाद में अलग से लिखवाना चाहूँगा आपको that is that are current affairs क्योंकि अगर आपने पिछले पेपर भी देखे हो, अगर मैं बात करूँ प्रीवियस ईयर पेपर secretariat का, जिसमें one seven one eighty question sorry जिसमें वन सेवेंटी क्वेश्चन हुआ करते थे, उसमें भी ट्वेंटी क्वेश्चन सिर्फ़ करंट अफेयर्स के थे। ठीक है, अगर मैं प्रीवियस ईयर ट्रेंड की भी बात करूँ तो ट्वेंटी क्वेश्चन थे हमारे करंट अफेयर के। ठीक है, थर्टी क्वेश्चन थे सिर्फ़ एचपीजीके के। बाकी जी जो जीएस के जितने भी कंपोनेंट है, जैसे पॉलिटी है, जियोग्राफी है, इकोनॉमी है उसके बाद हमारा मॉडर्न हिस्ट्री वगैरह है तो इन चार सब्जेक्ट के 50 एमसीक्यू थे। ठीक है ना? साइंस के थे 15 एमसीक्यूज इसके अलावा अपना जो वर्ड प्रोसेसिंग है वो इस बार ही इंट्रोड्यूस हुआ है। पिछले पेपर्स में ये नहीं था। हिंदी और इंग्लिश के भी 15 से 20 20 क्वेश्चन हुआ करते थे, ठीक है ना? तो ये मैं फ़ाइल भी आपके साथ Telegram में शेयर कर दूँगा, इसमें, जिसमें आपको आइडिया होगा कि कौन सा कंपोनेंट ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है ना? तो अगर आपको सिलेबस का पता चल चुका है कि ये चीज़ें हमने सारी पढ़नी है तो इसको कैसे पढ़ना है, ये भी देख लेते हैं एक बार, ठीक है ना? अब देखो now we know that कि हमारे पास कुल मिला के 62 डेज़ है है ना? 62 टू 63 डेज़ कह सकते हैं, क्योंकि जुलाई भी थर्टी फ़र्स्ट का होता है और अगस्त भी हमारा थर्टी फ़र्स्ट का ही होने वाला है। तो उसका ही एक एक दिन ऐड किया है, जो बीच वाले दो दिन है वो मैंने मिस कर दिए हैं यहाँ पे, ठीक है? तो 60 टू 60 डे टू डेज़ हमारे पास है। तो अगर आप मान लो फ्रेशर हो, ठीक है? सबसे पहले हम बात करेंगे फ्रेशर्स की, जिन्होंने अभी तक तैयारी नहीं करनी शुरू करी है, बिल्कुल फ्रेशर हैं। तो बेटा अगर आपने सिरे से शुरुआत करनी है अपनी प्रेपरेशन की तो आपको टू सब्जेक्ट्स को एक साथ लेके चलना पड़ेगा। ठीक है, एक दिन में आपने एक सब्जेक्ट नहीं पढ़ना है, आपने एक दिन में दो सब्जेक्ट पढ़ने हैं, ठीक है ना, ये ध्यान रखना थोड़ा सा। और वो दो सब्जेक्ट कैसे होंगे, ठीक है, एक रखो आप जीएस का सब्जेक्ट और एक रखो बाकी वाले। जैसे मैं आपको इस तरीके से बना देता हूँ कि मान लो स्टार्टिंग में आपने जीएस का पॉलिटी को पढ़ा है, मान लो, तो ऐसा नहीं है कि पॉलिटी के साथ आप ज्योग्राफी पढ़ो तो दोनों हेक्टिक हो जाएगा आपके लिए, है ना। तो पॉलिटी के साथ कोई टेक्निकल सब्जेक्ट देख लो, जैसे हमारा कंप्यूटर नॉलेज है, वर्ड प्रोसेसिंग है, ठीक है, वर्ड प्रोसेसिंग है। मैं आपको इतना कह सकता हूँ बेटा कि अगर आप सेल्फ स्टडी भी कर रहे हो, ठीक है, अगर आप सेल्फ स्टडी भी कर रहे हो, सेल्फ स्टडी वो करता है जिसको ऑलरेडी सोर्सेज का पता होता है कि मुझे कहाँ से पढ़ना है, या उसके पास खुद के नोट्स होंगे। तो अगर आपके पास अपने नोट्स हैं, या फिर वो स्टूडेंट जो एक बार प्रेपरेशन कर चुके हैं उनके पास अपने नोट्स हैं, तो उन्होंने क्या करना है बेटा, सबसे पहले तो दो दो सब्जेक्ट को एक साथ चलना है, ठीक है। तो पहले छह दिन ये टारगेट रखना है आपने कि सिक्स डेज में आपने पॉलिटी खत्म करनी है और वर्ड प्रोसेसिंग को खत्म करना है, ठीक है। और ये ज्यादा मुश्किल होता नहीं है, ठीक है। बेसिकली ये फ्रेशर्स के लिए नहीं है, फ्रेशर्स के लिए मेरे पास अलग से एक प्लान और भी है जो मैं वीडियो के लास्ट में भी आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ, don't worry, ठीक है। जो सेल्फ स्टडी वाले हैं, जो ऑलरेडी प्रिपेयर्ड है, एक तो ऑलरेडी जो प्रिपेयर्ड है उनके लिए भी है ये, और जो हाफ प्रिपेयर्ड कह सकते हैं जिनको खुद भी अभी कॉन्फिडेंस नहीं है, मतलब पढ़ा तो हुआ है लेकिन उनको रिवीजन की जरूरत है। तो रिवीजन आप इस तरीके से कर सकते हो कि छह दिन लगाओ पहले, और छह दिन में वर्ड प्रोसेसिंग यानी कि बेसिक कंप्यूटर और साथ में आप जीएस कर लो, ठीक है। और आपका नेक्स्ट टारगेट क्या क्या होना चाहिए, सिक्स प्लस टू, जो नेक्स्ट के दो दिन होंगे, इन टू डेज में आपने क्या करना है, लगभग लगभग मिनिमम बता रहा हूं मैं आपको 300 एमसीक्यूज आपने करने हैं पॉलिटी के, ठीक है, और 300 एमसीक्यू आपने करने हैं अपने वर्ड प्रोसेसिंग के लास्ट के दो दिन में। आप चाहो तो 150 150 करके कर सकते हो एक एक दिन में, आप चाहो तो 150 150 करके, 300 300 करके भी कर सकते हो, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। बट ऐसा नहीं है कि बस क्वेश्चन सॉल्व करो और छोड़ दिया, नहीं, उन क्वेश्चंस को पूरा एनालाइज भी करना है कि हाँ ये क्वेश्चन अगर मुझे नहीं आता है तो ऐसी कौन सी चीज है इसमें जिसकी वजह से मुझे ये नहीं आ रहा है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे मान लो अगर आपको पॉलिटी में अगर मान लो प्रीएम्बल के आपसे क्वेश्चन नहीं निकल रहे हैं तो आप उसको फिर से रिवाइज भी कर सकते हो। तो इन दो दिन में आपने ये चीजें करनी है, तो पहले आठ दिन में आप ये चीज कर सकते हो इजीली, ठीक है। उसके बाद सेकंड आएगा हमारे पास टर्म। सेकंड में आपने क्या करना है, आप एक और कंपोनेंट उठाओ, ठीक है। मेरी मानो तो आप हिस्ट्री उठा लो, ठीक है, और हिस्ट्री के साथ आप ऐसा करो रीजनिंग को पकड़ लो, क्योंकि रीजनिंग जो है वो इतना मुश्किल कंपोनेंट नहीं है। अगर मैं क्लरिकल एग्जाम्स की बात करूं तो उसमें बहुत बेसिक सी रीजनिंग आती है, तो ये दो कंपोनेंट आप एक साथ कर सकते हो। लेकिन होता क्या है कि रीजनिंग में चैप्टर थोड़े ज्यादा होते हैं और हिस्ट्री भी हमारी बड़ी है, तो इसको आप चाहो तो आठ दिन में कर सकते हैं जी, ठीक है। ऐसे रख सकते हैं कि मॉर्निंग में आपने पढ़ा है हिस्ट्री, मॉर्निंग के तीन तीन घंटे लगा लो या दो घंटे लगा लो, हिस्ट्री पढ़ो, और लास्ट रीजनिंग में भी लास्ट में इवनिंग में देखो दो तीन घंटे, तो बीच में जो आपका टाइम होगा तो आप थोड़ा बहुत रिवीजन इसमें कर सकते हो, ठीक है। ज्यादा हाईली नहीं पढ़ना है, छह घंटे अगर आप डेली पढ़ते हो ना तो ये भी सफिशिएंट होगा आपके लिए, ठीक है। आठ दिन पढ़ने के बाद आप चाहो तो इसमें दो दिन का रिवीजन भी कर सकते हो, जिसमें आपने क्या करना है, एमसीक्यू करने हैं। अब देखो रीजनिंग के एमसीक्यू तो नहीं करोगे, क्योंकि रीजनिंग की जब आप प्रेपरेशन कर रहे हो तो उसमें एमसीक्यू ही एमसीक्यू ही है, उसमें कंसेप्ट तो है ही नहीं ज्यादा, तो एमसीक्यू तो इसके साथ साथ हो ही रहे हैं। तो इसमें आपने दो दिन में अपना एंशिएंट मिडाइवल और कल्चर प्लस मॉडर्न हिस्ट्री के एमसीक्यू करने हैं। और कोशिश यही रहनी चाहिए कि आपके एएमसी के क्वेश्चंस लगभग 200 हो और मॉडर्न हिस्ट्री के भी 200 एमसीक्यूज हो। ये दोनों 400 क्वेश्चन टोटल जो आपने लास्ट के दो दिन में करने हैं, ठीक है? इस तरीके से कर सकते हो। उसके बाद थर्ड नंबर पे तीसरी जब आप शिफ्ट लगाओगे, देखो अभी कितना टाइम हुआ है हमारे पास टोटल 16 18 डेज़ हुए हैं, ठीक है? 10 डेज़ ये हो गए और 8 डेज़ यहाँ पे हुए। तो अभी तक हमारे कितने हो चुके हैं? 18 डेज़ हो चुके हैं और हमने चार कंपोनेंट्स हमारे कवर हो चुके हैं यहाँ पे, ठीक है? उसके बाद आएगा हमारा नेक्स्ट टर्म नेक्स्ट में अगर हम देखेंगे तो नेक्स्ट सर्कल में आपने क्या पकड़ना है? एचपीजीके को। अब एचपीजीके जो होती है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है बेटा। एचपीजीके बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब इसके साथ जो मैं कंपोनेंट लिखवाने वाला हूँ, इसमें थोड़ी सी वैरायटी हो सकती है। जैसे मान लो अगर आप हिंदी मीडियम के स्टूडेंट हो तो मैं चाहूँगा कि आप हिंदी को पकड़ लो, ठीक है? आप हिंदी को करो साथ में, क्योंकि आपके लिए हिंदी आसान रहेगी और आप ज़्यादा फोकस किस पे कर पाओगे? एचपीजीके पे कर पाओगे, ठीक है? अगर आप इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट हो या फिर आपको लगता है कि आपकी इंग्लिश स्ट्रोंग है तो आप क्या करोगे वहाँ पे? इंग्लिश को देखोगे। तो आप क्या करोगे यहाँ पे? इंग्लिश को देखोगे, ठीक है जी? समझ गए बात को? तो यहाँ पे टोटल आपको टाइम लगाने हैं टेन डेज़, क्योंकि बड़ा कंपोनेंट है, सारा पढ़ना है इसको। इसमें से देखो लास्ट ईयर भी अगर देखें तो थर्टी क्वेश्चंस पूछे गए थे, तो इस बार तो 170 की जगह पे 200 एमसीक्यूज हैं, तो हो सकता है कि नंबर ऑफ़ एमसीक्यूज भी इसमें इंक्रीज किए जाएँ। तो 10 दिन में इनको खत्म करो, प्लस टू डेज़ इनकी रिवीजन। अब ऑब्वियसली बात है कि अगर आपका हिंदी स्ट्रॉन्ग है तो आपने हिंदी पिक किया है तो इसकी रिवीजन की ज़रूरत नहीं है आपको, इंग्लिश की भी नहीं होगी क्योंकि इसमें भी हम एमसीक्यू के थ्रू ही प्रैक्टिस करते हैं। बट अगर एचपीजीके की बात करते हैं तो एचपीजीके में भी आपने लास्ट के दो दिन में ऑलमोस्ट 400 एमसीक्यूज करने हैं, ठीक है? तो 12 डेज़ ये हो गए। तो मतलब जब पहला महीना आपका खत्म होगा ना, जैसे आज से भी अगर आप प्रेपरेशन शुरू करते हो, मान लो अगर आप 15 जुलाई से भी शुरू करते हो तो फिफ्टींथ ऑफ़ अगस्त तक ये छह कंपोनेंट आपके खत्म होने चाहिए। और अगर ये छह कंपोनेंट आप एक महीने में खत्म करते हो तो देखो बच्चे, कम से कम 15 क्वेश्चन आपको पॉलिटी के देखने को मिल जाएँगे। अगर 50 से 60 क्वेश्चन आपको जीएस में पूछे जाएँगे तो 15 मिनिमम पॉलिटी के होंगे, ठीक है? वर्ड प्रोसेसिंग के लगभग 15 क्वेश्चन होंगे। रीजनिंग के तो पिछली बार 15 थे तो इस बार ज़्यादा हो सकते हैं। हिस्ट्री के भी ऑलमोस्ट आपको 20 एमसीक्यू देखने को मिल सकते हैं, 15 टू 20, ठीक है ना? एचपीजीके के लास्ट टाइम जब 170 क्वेश्चन हुआ करते थे तब 30 क्वेश्चन पूछे जाते थे, तो इस बार तो 35 आ जाएँगे, ठीक है? और हिंदी इंग्लिश दोनों में से एक के 15 क्वेश्चन, तो काउंट करो जरा एक महीने में आपने कितने एमसीक्यूज की प्रैक्टिस कर चुके हो, कितना एग्ज़ाम का कितने परसेंट एग्ज़ाम जो है जस्ट सिलेबस आप खत्म कर चुके हो, that is 50 Twenty seventy eighty five eighty five और थर्टी कितना हो गया? वन हंड्रेड एंड फिफ्टीन तो मतलब ऑलमोस्ट फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा आपका सिलेबस क्या है यहाँ पे खत्म है। ठीक है? अब इतना जब आप जब आप कर लोगे, इसको मैं एक बार इरेज करना चाहूँगा बच्चे सब आ, सा, सारा कुछ है। उसके बाद हमारे पास क्या आएगा? नेक्स्ट हम पकड़ेंगे यहाँ पे हिंदी और इंग्लिश में जो मैंने बनाया था इसमें मैं फिर से हिंदी और इंग्लिश ही लिखने वाला हूँ। इसमें मैं फिर से हिंदी और इंग्लिश ही लिखने वाला हूँ। मतलब अगर आपने पहले हिंदी पिक किया है तो अब की बार इंग्लिश पिक कर लेना ठीक है? जो फोर्थ हमारे पास रहेगा हिंदी और इंग्लिश में से किसी एक को आपने पिक करना है जिसपे आपने आप पूरा फोकस लगाना है जो आपको नहीं आता उसको आपने पढ़ना है ठीक है ना? तो इसके साथ आप क्या कर सकते हो? ज्योग्राफी को कर सकते हो। ठीक है इसके साथ आप ज्योग्राफी को कर लो साथ में। तो ज्योग्राफी जब आप पढ़ोगे बेटा इसके साथ तो आपको लगभग इसको करने के लिए भी अगर मैं ध्यान से अगर सीरीज़ वाइज अगर आप पढ़ते हो तो ऑलमोस्ट टेन डेज़ में ये खत्म हो जाएगा इंक्लूडिंग प्रैक्टिस इंक्लूडिंग प्रैक्टिस ये दस दिन में खत्म होने वाली चीज़ है, ठीक है बेटा? दस दिन में ये खत्म होने वाली चीज़ है। उसके बाद बचा क्या है हमारे पास? इकोनॉमी बचा है, ठीक है? करंट अफेयर्स बचे हैं, ठीक है? तो इनको भी आपने किस तरीके से करना है? देखो करंट अफेयर्स के लिए तो मैं आपको यही सजेशन करूँगा कि करंट अफेयर तो आप डेली हाफ़ एन आवर तो पढ़े ही पढ़े। आज से ही शुरू हो जाइए, हाफ़ आवर आपका डेली करंट अफेयर का होना चाहिए, जिसमें आप चाहो तो डे बेसिस पे करंट अफेयर खत्म करो या वीकली बेसिस पे करंट अफेयर खत्म करो। ऑलमोस्ट सिक्स मंथ्स के करंट अफेयर्स तो मिनिमम आपने करने ही करने हैं, ठीक है? और इसकी रिवीजन आप नेक्स्ट एट डेज़ में करोगे, इसकी रिवीजन करोगे नेक्स्ट एट डेज़ में, प्लस टू डेज़ में आपने क्या करना है, इसमें प्रैक्टिस एमसीक्यूज करने हैं। लगभग ये मान के चलना कि 200 होने चाहिए इकोनॉमी के और ऑलमोस्ट आपके 300 एमसीक्यूज, यानी कि 50 एमसीक्यू मिनिमम एक महीने के, तो छह महीने के कितने हो गए? सिक्स, मतलब सिक्स इंटू फिफ्टी एमसीक्यूज। तो इन दो दिन में आपने ये 500 एमसीक्यू साथ में प्रैक्टिस करने हैं, ये आपके लिए ही होंगे, ठीक है ना। और लास्ट में क्या बचा है हमारे पास? साइंस। अब साइंस को मैंने लास्ट में रखा है, इसके पीछे एक रीजन है बेटा। अब जो स्टूडेंट तो नॉन नॉन मेडिकल बैकग्राउंड के हैं या मेडिकल बैकग्राउंड के हैं, उनके लिए तो देखो ये आसान रहेगा थोड़ा सा, बट जो आर्ट्स की बैकग्राउंड का है उसके लिए सबसे मुश्किल पार्ट होता है, ठीक है ना, समझना, क्योंकि काफी टेक्निकल सब्जेक्ट होता है, इसको समझना भी मुश्किल है। बायोलॉजी के टर्म्स ही इतनी मुश्किल होती हैं, फिजिक्स केमिस्ट्री है हमारे पास। वैसे तो एवरीडे साइंस मतलब बायोलॉजी के ज्यादा क्वेश्चन पूछे जाएँगे, इन्वायरमेंट के ऊपर ज्यादा क्वेश्चन पूछे जाएँगे, बट स्टिल पार्ट है सिलेबस का तो ये आपको करना ही करना है, ठीक है ना। तो अभी हमारे पास अगर देखेंगे कुल मिला के तो 18 डेज हुए हैं, ठीक है। तो बचे हुए पाँच दिन में आपने साइंस का रिवीजन करना है। अब ऑब्वियस सी बात है, देखो पाँच दिन में साइंस नहीं हो सकती, बट 60 टू 70 परसेंट आप साइंस जो है वो इजीली कवर कर सकते हो, ठीक है ना। तो पाँच दिन में ये करने के बाद अब देखो डेज हो चुके हैं twenty three, sorry twenty five, तो अब बचा कितना टाइम है हमारे पास? सेवन डेज बचे हैं।
अब हमारे पास कितना टाइम बचा है बेटा? सेवन डेज़ बचे हैं। इन सेवन डेज़ में आपने सिर्फ़ और सिर्फ़ मॉक टेस्ट देने हैं बच्चे। आपने क्या करना है? सिर्फ़ और सिर्फ़ मॉक टेस्ट देने हैं और कुछ भी नहीं करना है इसमें। मॉक टेस्ट चलेंगे। मिनिमम आपने टेन मॉक तो देने ही देने हैं। अब जब आप टेन मॉक दोगे तो एक मॉक टेस्ट में 200 क्वेश्चंस होंगे तो टेन मॉक में कितने हो जाएँगे? 2000 एमसीक्यूज। तो 2000 एमसीक्यू अगर आप लास्ट के सेवन डेज़ में करोगे then I am quite sure कि पूरी रिवीजन हो जाएगी आपकी। जितना आपने पढ़ा है वो सारा रिवाइज हो जाएगा आपका एक, एक, एक साथ ही। ठीक है ना? तो एमसीक्यू सबने करने हैं साथ में ठीक है ना? तो ये चीज़ अगर आपको समझ आ चुकी है तो मतलब आपको प्लान मिल गया होगा नेक्स्ट टू मंथ में कैसे चलना है। बाकी टाइमिंग की अगर हम बात करें बेटा हमेशा याद रखना दो शिफ्ट में पढ़ना होता है मॉर्निंग और इवनिंग। इसलिए दो दो सब्जेक्ट करवाए थे ना तो मॉर्निंग में आप टू टू थ्री आवर्स पहला कंपोनेंट जो रखा हुआ उसको पढ़िए, उसके बाद इवनिंग में भी टू टू थ्री आवर्स जो दूसरा कंपोनेंट है उसको पढ़िए, ठीक है? तो बीच में देखो टाइमिंग आप इस तरीके से सेट कर सकते हो कि नौ से बारह, ठीक है? इवनिंग का टाइमिंग आप इस तरीके से सेट कर सकते हो four to seven best time होता है बिल्कुल, ठीक है ना? और अगले दो महीने जो आपकी हैबिट्स हैं उनको थोड़ा सा आप इग्नोर करिए, क्योंकि यही मेन है। अगर एक बार पेपर हो गया उसके बाद तो आप कोई भी अपना जो भी आपका फ़ील्ड है, जहाँ जो भी आप करते हो डेली लाइफ में, फिर से उसको कंटिन्यू कर सकते हो, ठीक है ना? बट इन दो महीने आपने यही करना है। तो बीच में जो समय है, अगर आप सुबह जल्दी उठते हो तो वेल एंड गुड है। सुबह जब आप जल्दी उठते हो तो आप चाहो तो आधा घंटा करंट अफेयर्स को दे सकते हो, नहीं तो अगर आप इसके बीच अगर टाइम निकाल पाओ, बारह से चार में चार घंटे होते हैं, आपने आधा घंटा निकालना है, ठीक है? आधा घंटा निकालना आराम से करंट अफेयर के लिए, क्योंकि करंट अफेयर बहुत इंपॉर्टेंट है। सिर्फ़ आठ दिन में करंट अफेयर तो नहीं होंगे, लेकिन अगर आप इस तरीके से पढ़ते हो तो डेली आप इस तरीके से कर, कर सकते हो कि आज मैं नेशनल पार्क्स देख लेता हूँ, ठीक है ना? आज के दिन मैं गवर्नर्स देख लेता हूँ, सीएम देख लेता हूँ, सारे कंट्रीज़ की कैपिटल्स वगैरह जी ट्वेंटी के बारे में पढ़ लेते हैं, चलो आज जी सेवन के बारे में पढ़ लेते हैं, एशियान के बारे में पढ़ लेते हैं, सार्क के बारे में पढ़ लेते हैं। तो इस चीज़ें से पढ़ो। आज हम नेशनल करंट अफेयर पढ़ेंगे, आज हम स्पोर्ट्स के बारे में देख लेते हैं कि कौन से स्पोर्ट्स कहाँ पे हो रहे हैं। तो इन चीज़ें, ये जो चीज़ें ना आधे आधे घंटे में आप कर सकते हो इजीली। तो रेगुलर बेसिस पे पढ़ो आप इनको, ठीक है ना? तो इस तरीके से अगर आप अपना टाइम टेबल सेट रखोगे तो आपकी बढ़िया रिवीजन हो जाएगी, बहुत अच्छे से रिवीजन कर लोगे आप, ठीक है? अब नेक्स्ट देखो बच्चे, जो बिल्कुल फ्रेशर हैं, जिनके पास स्टडी मटेरियल भी नहीं है पढ़ने के लिए, या फिर जो बिल्कुल कंफ्यूज है कि तैयारी कैसे करनी है, उनके लिए बेटा हमारे हमने क्या किया है, बैच सेकंड बैच शुरू करा हुआ है। ये बैच जो है वो इलेवेंथ ऑफ़ जुलाई से शुरू किया था, और जब इलेवेंथ ऑफ़ जुलाई से पहले भी मैंने एक वीडियो बनाई थी और मैंने क्या बोला था कि सितंबर एंड तक आपका एग्जाम कंडक्ट करवा लिया जाएगा। तो मैंने, मेरा ये आइडिया था कि सितंबर एंड तक पेपर होगा, तो मैंने जो टाइम टेबल भी दिया था उस टाइम पे इस पर्टिकुलर बैच के रिगार्डिंग, वो बैच मैंने ट्वेल्थ ऑफ़ सितंबर को खत्म कर दिया था।
ठीक है? तो जो हमारा, जो लगभग हमारा आइडिया था वो ऑटोमेटिकली मतलब ठीक ही रहा, इससे ज़्यादा तो हुआ नहीं वैसे भी बेसिकली तो अब 18 सितंबर को पेपर है है ना? तो इस टाइम टेबल को भी हमने थोड़ा सा चेंज करा है। तो जो स्टूडेंट मान लो जिनको टाइम टेबल को मैनेज करने में प्रॉब्लम आ रही है या फिर जिनको सेल्फ स्टडी करने में प्रॉब्लम आ रही है तो उनके लिए हम टाइम टेबल और स्टडी मटेरियल दोनों चीजें आपको प्रोवाइड करवाएँगे। किस तरीके से? अपने बैच टू के माध्यम से। इसमें क्या होगा, देखो पहले मैं आपको कोर्स की सारी डिटेल बता देता हूँ। ये आपकी क्लासेस रहने वाली है, ठीक है, जिसमें आपको ऑनलाइन कोर्स होगा, सारा का सारा घर बैठे आपने पढ़ना है, लेकिन टाइम टेबल थोड़ा मैनेज करके चलना। और यहाँ पे हम टाइम इस तरीके से रखेंगे कि पहली क्लास जो होएगी इसमें आपको डेली जैसे चार क्लासेस मिल रही हैं, तो ये किस तरीके से होंगी कि भाई 10 बजे सुबह आपको दो क्लासेस दे दी जाएँगी, ठीक है, शाम को पांच बजे फिर आपको दो क्लासेस दे दी जाएँगी, एक एक घंटे की क्लास होगी, ठीक है ये। तो 10 से 12 दो क्लासेस देखो आराम से, रेस्ट करो एक दो घंटे, फिर एक घंटा उसकी रिवीजन कर लो, जो आपको नोट्स दिए गए हैं उनको एक बार आप रीड कर लो। उसके बाद शाम को पांच बजे फिर से दो क्लासेस आएँगी, फाइव टू सेवन आप क्लासेस देखिए, थोड़ा ब्रेक लीजिए और रात को सोने से पहले जो नोट्स हमने आपको दिए हैं उनको एक बार रीड कर लीजिए। और यही चीज चलती रहेगी मंडे टू फ्राइडे। और मैं कोशिश करूंगा कि संडेज को भी ये लेक्चर आपको प्रोवाइड करवाए जाएं, ताकि एटलीस्ट 25 लेक्चर्स, 24 लेक्चर जो हैं वो आपको हर वीक प्रोवाइड किए जाएं, हर वीक मिल जाए आपको, ठीक है ना। और सारा का सारा सिलेबस आपको इसमें कवर हो जाएगा। और वीक में एक दिन, वीक में एक दिन क्या होगा कि आपकी क्लास नहीं होगी, बट आपको क्लास में टेस्ट दिए जाएंगे। और टेस्ट क्या होंगे, जैसे मान लो जो आपका कंपोनेंट चल रहा है उसके 100 क्वेश्चंस का सेट दे दिया। जैसे मैं कह रहा था ना 300 क्वेश्चंस करने हैं, तो मैं क्या करूंगा, हम दो, जैसे दो सब्जेक्ट हमने शुरू करे, करे हुए हैं, तो इसमें क्या होगा, हम क्या करेंगे कि एक सब्जेक्ट के 100 क्वेश्चन, दूसरे सब्जेक्ट के 100 क्वेश्चन, ताकि वो जो आपका एक दिन जिसमें क्लासेस नहीं मिली हैं उसमें आप पूरा अपना रिवीजन भी कर लो वीक का, प्लस 200 क्वेश्चन अटेम्प्ट भी कर लो, ताकि आपकी जो प्रेपरेशन है वो बिल्कुल एक ही पाथ पे रहे, प्रॉपर पाथ पे रहे, ठीक है ना। तो डाउट सेशन जो है वो तो सैटरडे को ही कंडक्ट होंगे आपके, ऑब्वियस सी बात है। जो भी आपके डाउट्स वगैरह आते होंगे पूरे वीक में हम सैटरडे को करेंगे। क्लास टेस्ट से मेरा मतलब यही था कि 100 एमसीक्यू मैं आपको प्रोवाइड कर, करवाऊंगा यहाँ पे, ठीक है। Then आएगा जब आपका सिलेबस खत्म होने वाला होगा, फिर हम बात करेंगे टेस्ट सीरीज की भी। टेस्ट सीरीज की बात मैं इस वीडियो में भी करूंगा, don't worry, तो वीडियो को आपने लास्ट तक देखना है, ठीक है ना। अब नेक्स्ट देखो बच्चे, अगर मैं शेड्यूल की बात करता हूं तो जो पूरा Crash Course हमारा रहने वाला है उसका शेड्यूल इस तरीके से है। इलेवेंथ ऑफ जुलाई से बैच शुरू हो चुका है। हम आपको पॉलिटी के 12 लेक्चर प्रोवाइड करवाएंगे सुबह 10 बजे, वर्ड प्रोसेसिंग के 12 लेक्चर्स हैं, ज्योग्राफी के 13 लेक्चर्स, इकोनॉमी के 12, रीजनिंग के 10 हैं, इसके अलावा हिस्ट्री के 10 लेक्चर्स हैं, एचपी जीके के 25 लेक्चर्स होंगे और ये इंक्रीज भी हो सकते हैं, बट आपको एक साथ दे दिए जाएंगे, don't worry, ठीक है। उसके बाद हिंदी के 20 लेक्चर, साइंस के 15 लेक्चर्स हैं, इंग्लिश के हमारे पास 20 लेक्चर्स और मॉडर्न हिस्ट्री अलग से कराएंगे जिसमें आपको टेन लेक्चर्स प्रोवाइड करवाए जाएँगे, ठीक है ना? तो इस इस हिसाब से अगर देखा जाए तो 12 सितंबर पे कोर्स खत्म हो रहा था, डेली टू टू लेक्चर्स। लेकिन ये जो शेड्यूल था ये था मंडे टू फ्राइडे वाला। हम आपको संडे को भी अब प्रोवाइड करवाएँगे, आपको मटेरियल प्रोवाइड करवाएँगे, लेक्चर देंगे, जिस वजह से जो आपका कोर्स है ना ये ऑलमोस्ट फिफ्थ सितंबर तक, यानी कि टीचर्स डे वाले दिन तक खत्म हो जाएगा। तो आपके पास फिर थर्टीन डेज का टाइम होगा टेस्ट सीरीज के लिए, फिर आपके पास टाइम हो जाएगा थर्टीन डेज का टेस्ट सीरीज के लिए। तो ये है हमारा टेस्ट सीरीज का शेड्यूल भी, ठीक है। अब देखो इस टेस्ट सीरीज के लिए भी दो तरह के कैंडिडेट होंगे बेटा। एक तो जो हम जिन्होंने कोर्स अगर अवेल करा है, जो बिल्कुल फ्रेशर है, जो तैयारी कर रहे हैं, तो ये हमारे पास वैसे टाइम टेबल है टेस्ट अपलोड करने का। एटीन्थ जुलाई को पहला टेस्ट, ट्वेंटी सिक्स को सेकंड, थर्ड अगस्त को थर्ड आएगा, ट्वेल्थ अगस्त को फोर्थ आएगा, ऐसे ही सिक्सटीन सितंबर को आपका लास्ट मॉक टेस्ट होने वाला है, ये टाइम है। बट जो स्टूडेंट बिल्कुल फ्रेशर है, फ्रेश स्टार्टिंग से तैयारी कर रहा है, वो ये शेड्यूल फॉलो ना करे, उनके लिए हम अलग से शेड्यूल प्रिपेयर करेंगे, ठीक है। लेकिन जो स्टूडेंट ऑलरेडी तैयारी कर रहे हैं, जिन स्टूडेंट्स की मैं बात कर रहा हूँ जिन्होंने ऑलरेडी तैयारी कर रखी है, उन्होंने बस अपने आप को इवैल्यूएट करना है, तो उनके लिए ये प्रॉपर शेड्यूल है कि आपने इस इस तारीख को ये ये वाले टेस्ट देने हैं। हर एक टेस्ट में almost seven to eight days का टाइम है, ताकि आप अपने आप को फिर से अपेयर, अपेयर होने से पहले अपने आप को फिर से प्रिपेयर कर सको, ठीक है ना। कि अगर मान लो पहला टेस्ट आपने दिया, आपके मार्क्स कम आ रहे हैं, तो आप चेक करो कि एनालाइज करो टेस्ट को कि कौन कौन सी फील्ड से आपके कम नंबर आए हैं, आप उसको फिर से पढ़ो और वीक के बाद फिर से टेस्ट दो, ठीक है ना। तो सिक्सटीन ऑफ सितंबर तक मतलब इस तरीके से आपने टेस्ट देने हैं कि out of 200 questions majority of question आपके सही हो, नेगेटिव मार्किंग आपकी बिल्कुल जीरो हो जाए, इसके मतलब गलत ना हो क्वेश्चन कोई भी, नेगेटिव मार्किंग से मेरा ये मतलब है। उसके बाद और अगर हम डिस्कस करें इसमें कि आपकी स्पीड बन जाए, क्योंकि काफी स्टूडेंट को ये डाउट रहता है कि हाँ भाई हमने पेपर तो हमें आता था लेकिन टाइम बहुत कम था, 120 मिनट थे, 200 क्वेश्चन थे, हुआ नहीं, तो ये चीज भी नहीं होनी चाहिए। और इस चीज को कंट्रोल कौन करेगा हमारा, ये टेस्ट सीरीज करेगी, ठीक है ना। तो अगर आप सिर्फ टेस्ट सीरीज अवेल करना चाहते हो तो उसका डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप टेस्ट सीरीज ले सकते हो अगर आपने ऑलरेडी प्रिपेयर करा है। अदरवाइज अगर मान लो आप कोर्स अवेल करना चाहते हो तो कोर्स की जो फीस है बेटा वो फाइव थाउजेंड रुपीज है, जिसमें टेस्ट सीरीज जो है वो इंक्लूडेड रहेगी। ये वाली सेम टेस्ट सीरीज जो है वो इसमें इंक्लूडेड रहेगी, ठीक है बेटा। टेस्ट सीरीज क्या है, इंक्लूडेड है। अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आती है किसी भी चीज के रिगार्डिंग तो इन नंबर्स पे आप कॉन्टेक्ट भी कर सकते हो, ठीक है। इन नंबर्स के साथ आप कॉन्टेक्ट कर सकते हो। कोर्स को परचेज करने के लिए आप डिस्क्रिप्शन पे दिए गए लिंक पे जब क्लिक करोगे, जो लिंक मिला होगा कोर्स को ज्वाइन करने का, तो इस तरीके से ओपन होगी वेबसाइट जिसमें आपने लॉगिन करना है।
ठीक है? अगर लॉगिन नहीं कर रखा तो आप साइन अप कर लीजिए। साइन अप करेंगे तो आप अपना ईमेल आईडी और पासवर्ड अपनी मर्ज़ी का लगा सकते हैं। लॉगिन करने के बाद आप चाहो तो पहले Demo Lectures दे सक, देख सकते हो, बट अभी शायद Demo Lectures देखने का टाइम नहीं है बिल्कुल भी, तो आप डायरेक्ट कोर्स ही लेना। बट स्टिल अगर आप अपने आप को थोड़ा सा है ना कि हमें देख लेते हैं एक बार Demo Lectures, तो ये Demo Lectures आपको मिल जाएँगे यहाँ पे सर्च करके। अगर आप क्लर्क सर्च करोगे तो Demo लेक्चर आ जाएँगे। तो इसमें हर एक फैकल्टी के Demo Lectures हैं, आप उनको देखिए और कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं वहां पे, ठीक है जी। तो इस तरीके से देखो Demo Lectures आ जाएंगे, एचपीजीके का भी है, जियोग्राफी, हिस्ट्री, सबके आपको Demo लेक्चर्स यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे, ठीक है जी। तो I hope आपको समझ आ गया होगा कि पूरा टाइम आपने किस तरीके से मैनेज करना है, क्योंकि सारी गेम तो टाइम की ही है, ठीक है ना। तो टाइम अगर मान लो आप टाइम को अच्छे तरीके से मैनेज करोगे आने वाले दो महीने में, तो सिलेबस तो खत्म होगा ही होगा आपका। आप ऑलमोस्ट नेक्स्ट टू मंथ्स में ये मान के चलो कि लगभग चार से पांच हजार एमसीक्यूज की प्रैक्टिस करोगे, और यही एमसीक्यूज की प्रैक्टिस जो है जो आपको कॉन्फिडेंस देगी कि हाँ हमें सारा सिलेबस हमारा कंप्लीट है और हमें ये सब कुछ आता भी है, ठीक है। तो I hope आपके सारे डाउट्स भी इस क्लास में क्लियर हो गए होंगे। स्टिल अगर आपको कोई भी डाउट रहता है तो डिस्क्रिप्शन में हमारे मोबाइल नंबर्स हैं, आप उन पर कॉल कर सकते हैं, आपको फुल गाइड किया जाएगा। तो चलिए दोस्तों, इसी के साथ मैं आज का सेशन बंद कर रहा हूं। मिलते हैं हम नेक्स्ट सेशन में। Thank you very much.